नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल THE HOPE में। तो दोस्तों UKSSSC ने नया नोटिफिकेशन जारी किया है संवाद 93, जो कि संबंधित है पुलिस भर्ती में आयु सीमा के संबंध में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग आगामी समय में Uttarakhand Police Bharti को आयोजित कराने वाला है, जो कि करीबन 1800 पदों पर आ रही है कांस्टेबल के लिए और 200 पद उसमें एसआई के बताए जा रहे हैं। तो कई अभ्यर्थियों की मांग है कि आयु सीमा बढ़ाई जाए, तो उसी के संबंध में दोस्तों यह संवाद 93 है। तो आयोग का कहना है कि भर्ती की क्वालिफिकेशन क्या होगी, भर्ती में आयु सीमा क्या होगी और भर्ती में पदों की संख्या क्या होगी, ये चीजें आयोग पर डिपेंड नहीं करती है, ये चीजें और उस विभाग पर डिपेंड करती है जिसके द्वारा आयोग को विज्ञप्ति भेजी जाती है। तो आयोग का क्या कहना है कि आयोग पुलिस भर्ती की आयु सीमा में बढ़ोतरी नहीं कर सकता है, क्योंकि यह आयोग की सीमा से बाहर है, यानी कि यह आयोग के अधिकार में नहीं है। तो चलिए दोस्तों, संवाद 93 के बारे में पढ़ लेते हैं क्या लिखा है इसमें। पुलिस भर्ती में आयु सीमा 35 किए जाने के संबंध में कुछ अभ्यर्थियों द्वारा आयोग को यह पत्र भेजा गया है कि पुलिस भर्ती का इंतजार कर रहे कई युवाओं की आयु 30 वर्ष से ऊपर हो चुकी है और वे अब इस भर्ती में आवेदन की उम्र धारित नहीं कर रहे हैं। ऐसे में आयु सीमा को 35 वर्ष किया जाए। इस संदर्भ में अभ्यर्थियों को स्पष्ट करना है कि किसी भी पद के लिए आयु एवं अन्य पात्रताएं व शैक्षिक अर्हताएं क्या होंगी, इसका निर्धारण सेवा नियमावली व कार्मिक प्रबंधन से संबंधित सामान्य आदेशों के द्वारा राज्य सरकार करती है। आयोग इस संबंध में किसी भी नियम को बनाने या उसे संशोधित करने का क्षेत्राधिकार नहीं रखता है। ऐसे में पुलिस या किसी भी अन्य भर्ती के लिए आयु सीमा में छूट दिए जाने या किसी अन्य नियम में संशोधन किए जाने की कार्यवाही आयोग के स्तर पर संभव नहीं है। इसका मतलब दोस्तों, जैसा विभाग कहेगा वैसा ही आयोग करेगा, आयोग को विभाग के हिसाब से ही चलना पड़ेगा। और दोस्तों, अगले माह यानी मार्च में पुलिस की भर्ती आने वाली है, तो ज्यादा से ज्यादा दोस्तों मुख्यमंत्री को पत्र लिखें, डीआईजी साहब को पत्र लिखें कि इस भर्ती में आयु सीमा को बढ़ाया जाए, क्योंकि पिछले 6-7 साल से पुलिस की भर्ती नहीं आई है। तो जो दोस्त उस समय अंडर एज थे वो अब ओवर एज हो चुके हैं, तो वो लोग शासन को पत्र लिख सकते हैं, तब जाके दोस्तों एज की बढ़ने की संभावना हो सकती है। ये था दोस्तों संवाद 93, जो कि आयोग के द्वारा कुछ देर पहले ही अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे डाले गए थे। सो होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.